24 अगस्त 2001 को एयर ट्रांसाट की फ्लाइट 226 टोरंटो से लिस्बन के लिए उड़ान भरती है, पर चार घंटे बाद अटलांटिक ओशन के बीचों बीच इसका सारा फ्यूल अचानक खत्म हो जाता है। दरअसल प्लेन में एक फ्यूल लीक डेवलप हो गया था, पर इसका इंडिकेटर इस प्लेन में था ही नहीं। कैप्टन रॉबर्ट पीछे रेडियो पे मेडे का मैसेज रिले कर देते हैं। अजोरेस नाम के एक छोटे से आइलैंड नेवल बेस से रिस्पॉन्स तो आता है, पर वो यहाँ से 120 किलोमीटर दूर होता है। रॉबर्ट अपना ग्लाइडर pilot का experience यूज करते हैं और यू और एस टर्न्स एग्जीक्यूट करते हुए स्किलफुली प्लेन को आइलैंड तक 120 किलोमीटर ग्लाइड कराकर एक रिकॉर्ड बना देते हैं, पर बिना रेजिस्टेंस एयर फ्लैप्स की ग्रेजुअल सेफ लैंडिंग कराना अभी भी इम्पॉसिबल होता है। प्लेन जैसे ही रनवे को टच करता है, उसके टायर फट जाते हैं। ब्रेक अप्लाई करने पर प्लेन रनवे पर स्किड करने लगता है और चिंगारियां उड़ने लगती हैं और फाइनली प्लेन हॉल्ट पे आ ही जाता है और सभी दो सौ तिरानवे पैसेंजर्स को मिराकुलसली बिना किसी खरोंच के प्लेन से बाहर निकाल लिया जाता है। कहते हैं ना, Jaako Rakhe Saiyan Maar Sake Na Koi.